हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे क्ला, क्लास एट। एक्सरसाइज है हमारे पास 8.1। 8.1 में देखो क्या है हमारे पास। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, find the ratio of the following. आपको तीन पार्ट्स में कुछ दे रखे हैं डेफिनेशन, उनमें हमें क्या निकालना है, उनसे हमें रेशियो निकालनी है दो नंबर्स की। अब कैसे दे रखी है देखो, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में क्या देखा है, speed of a cycle 15 kilometre per hour to the speed of scooter 30 kilometre per hour. हमें रेशियो निकालनी है speed of cycle and speed of scooter की। सबसे पहले हमें क्या देखना है कि दोनों हमारी या तो मीटर में होंगी या फिर किलोमीटर में होंगी। दोनों जब तक हमारे पास सेम मीटर या किलोमीटर के अंदर नहीं है तो हम क्या करेंगे, उसको रेशियो में नहीं कन्वर्ट कर सकते। तो इसीलिए अब यहाँ तो देखो क्या है, साइकिल की जो स्पीड है वो 15 किलोमीटर पर आवर है, तो ये हमारे पास किलोमीटर में है और 30 ये भी किलोमीटर में है, दोनों किलोमीटर में दोनों सेम है। तो हम क्या कर देंगे, एज it is ratio निकाल देंगे। तो क्या लिखेंगे, speed of cycle 15 kilometre per hour, speed of scooter 30 kilometre per hour. अब रेशियो निकाल देंगे, ratio of speed of cycle to that of scooter. Cycle की स्पीड कितनी है 15, रेशियो स्कूटर की स्पीड कितनी है 30, 15 वन जा 50, रेशियो 15 टू जा 30, तो क्या आ जाएगा 1 रेशियो 2। इसी तरह सेकंड आपके पास 5 मीटर टू 10 किलोमीटर। अब देखो यहाँ पर मीटर दे रखा है, यहाँ किलोमीटर दे रखा है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। तो कैसे करेंगे देखो, वन किलोमीटर, वन किलोमीटर के अंदर कितना होता है, 1000 मीटर होते हैं, तो 1 kilometre is equal to 1000 metre. और 10 किलोमीटर में कितने आ जाएंगे, 1000 मल्टीप्लाई 10 कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 10,000 मीटर। अब दोनों हमारे मीटर में कन्वर्ट हो गए, मीटर में कन्वर्ट हो गए, तो अब हम इसकी रेशियो निकाल लेंगे, 5 रेशियो 10,000 मीटर। अब 5 वन जा 5, रेशियो 5 टू जा 10, और as it is 3 zero as it is, तो क्या आ जाएगा 1 रेशियो 2000 आया। सी है हमारे पास 50 पैसे टू रुपीज़ फाइव। अब 50 पैसे और रुपीज़ हैं 5, तो रुपए और पैसे अलग अलग हैं, तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा कि रुपए को पैसे में कन्वर्ट कर लेंगे। तो एक रुपए के अंदर कितने पैसे होते हैं, 100 पैसे होते हैं। 5 रुपीज़ में कितने पैसे हो जाएंगे, 5 मल्टीप्लाई 100 कितना आएगा, 500 पैसे। अब हमारे पास दोनों किस में हो गए, पैसे में कन्वर्ट हो गए, तो रेशियो निकाल देंगे, 50 रेशियो 500, 0 से 0 कैंसिल, 5 वन जा 5, 5 से कर देंगे 10, तो क्या आ जाएगी इसकी रेशियो 1 रेशियो 10। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 2, Convert the following ratio to percentages. आपको रेशियो दी गई है कुछ, उन रेशियो को हमें परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। कैसे करना है कन्वर्ट? देखो फर्स्ट है थ्री रेशियो फोर। थ्री, जब हमें कोई भी रेशियो दे रखी है उसको हमें परसेंट में कन्वर्ट करना है तो सबसे पहले हम रेशियो को बनाते हैं फ्रैक्शन में और मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे। तो percentage of three ratio four, three ratio four का फ्रैक्शन क्या होगा? थ्री बाई फोर, मल्टीप्लाई क्या कर देंगे परसेंट में कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड परसेंट। फोर वन जा फोर, फोर से कैंसिल कर देंगे ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव परसेंट। इसी तरह सेकंड है two ratio three, two ratio three को पहले हम कन्वर्ट करेंगे percentage of two ratio three, two ratio three को हमने कन्वर्ट कर दिया फ्रैक्शन में two by three multiply hundred percent. अब ये कैंसिल नहीं होता तो हंड्रेड और टू की multiply two hundred by three, two hundred by three को जब हम करेंगे इसको डिवाइड तो क्या आएगा sixty six fraction two by three percent. Next है हमारे पास question number four, three, question number three, seventy two percent of twenty five students are good in mathematics. ये बोल रखा है कि seventy two percent of twenty five students, total students है ट्वेंटी फाइव, उनका सेवेंटी टू परसेंट स्टूडेंट्स हैं वो मैथमेटिक्स में गुड हैं। How many are not good in mathematics, कितने स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो मैथमेटिक्स में अच्छे नहीं हैं। न-, कैसे निकालेंगे? टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट हमारे पास कितने हैं ट्वेंटी फाइव और मैथ्स में गुड कितने हैं सेवेंटी टू, तो टोटल का सेवेंटी टू परसेंट कर देंगे हम। Number of good percent good students in math, math में गुड पर कितने हैं सेवेंटी टू परसेंट ऑफ ट्वेंटी फाइव, तो परसेंट को हटाने के लिए seventy two by hundred multiply twenty five, twenty five से कैंसिल कर देंगे फोर आ जाएगा, फोर से इसको कैंसिल कर देंगे एटीन, तो कितने स्टूडेंट्स आ गए एटीन। अब ट्वेंटी फाइव में से एटीन स्टूडेंट ऐसे हैं जो मैथमेटिक्स में अच्छे हैं। अब ऐसे स्टूडेंट्स जो मैथमेटिक्स में अच्छे नहीं हैं वो कितने बचे? Number of students not good in maths, जो मैथ्स में अच्छे नहीं है, तो क्या आएगा ट्वेंटी फाइव माइनस एटीन क्या आया सेवन, सेवन स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो मैथमेटिक्स में अच्छे नहीं हैं। अब अगर हम इसे परसेंट में कन्वर्ट करना है तो कैसे, hence percent of students not good in mathematics है, तो उसको हम दो मेथड से कर सकते हैं। एक तो क्या, कितने हैं हमारे पास स्टूडेंट सेवन है और टोटल कितना था twenty five multiply hundred, twenty five से कैंसिल कर दिया फोर, सेवन फोर जो है ट्वेंटी एट परसेंट। दूसरा हमारे पास क्या है, टोटल परसेंट होता है बेटा हंड्रेड का, और उसमें से सेवेंटी टू परसेंट तो कैसे अच्छे हैं, तो हंड्रेड में से सेवेंटी टू को माइनस कर देंगे, क्या आएगा ट्वेंटी एट परसेंट आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास question number four, a football team won ten matches out of the total number of matches they played. एक फुटबॉल टीम है वो, वो जीत गई कितने दस matches out of the total number of matches. जितने भी टोटल नंबर ऑफ मैचेस थे उनमें से उसने दस मैच जीत लिए। They played, जो उन्होंने खेले थे। If their win percentage was forty, अगर उन्होंने टोटल इसका फोर्टी परसेंट मैच जीत रखे हैं, then how many matches did they play in all, तो वो टोटल कितने मैच खेले ये बताना है। हम मान के चल पड़ेंगे कि टोटल उन्होंने कितने मैच खेले, तो क्या आएगा, let total number of matches be x. हमने मान लिया कि टोटल उन्होंने कितने मैच खेल रखे हैं, एक्स, और एक्स का हमारे वो कितना जीते हैं, फोर्टी परसेंट उन्होंने मैच जीत रखे हैं, तो एक्स का फोर्टी परसेंट कर देंगे, forty percent of total matches किसके इक्वल है, टेन के इक्वल है, तो फोर्टी परसेंट ऑफ टोटल कितने हैं, एक्स है, is equal to ten. Forty percent, percent को कन्वर्ट करेंगे, forty by hundred multiply x, zero से zero cancel, four by ten, four by ten को उधर लेके जाएंगे तो क्या आ जाएगा, टेन बाई फोर। अब टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, फिर टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। तो टोटल नंबर ऑफ मैचेस उनके पास कितने थे, ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव उनके पास टोटल मैच थे, उनमें से उन्होंने टेन मैचेस जीत लिए और फिफ्टीन मैचेस उन्होंने हार लिए। नेक्स्ट है question number five, if Chameli had rupees six hundred left after spending seventy five percent of her money. Chameli के पास क्या है कि Chameli had rupees six hundred, Chameli के पास सिक्स हंड्रेड रुपीज़ लेफ्ट बचे हुए हैं आफ्टर स्पेंडिंग, जब उसने स्पेंड कर दिया, खर्च कर दिया seventy five percent of her money, अपनी मनी का सेवेंटी फाइव परसेंट उसने खर्च कर दिया, तभी भी उसके पास सिक्स हंड्रेड रुपीज़ बचे हुए हैं। How much did she have in the beginning, तो स्टार्टिंग में उसके पास कितने रुपए थे, टोटल रुपए निकालने हैं हमें, क्या करेंगे, let her money in the beginning be x, मान लिया कि शुरू में उनके पास कितने रुपए थे, एक्स। अब एक्स में से जितने उन्होंने खर्च कर दिए वो माइनस कर देंगे तो बचे हुए पैसे उनके इक्वल आएगा। तो एक्स हमारे पास है, माइनस कर दिया उसमें से जो हमने खर्च कर रखा है, कितना खर्च कर रखा है टोटल का seventy five percent, x minus seventy five percent of x is equal to six hundred. X minus seventy five percent निकाल देंगे एक्स का, x multiply seventy five by hundred, seventy five को कैंसिल करेंगे ट्वेंटी फाइव से, ट्वेंटी फाइव थ्री जा ट्वेंटी फाइव फोर जा, तो थ्री और एक्स की multiply three x by four is equal to six hundred. अब बाई में वन लगाएंगे, दोनों का एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम दोनों का क्या आ जाएगा फोर, फोर की और एक्स की multiply four x minus one की और थ्री एक्स की multiply three x, four x में से minus three x by four is equal to six hundred, four x में से थ्री एक्स जाएगा x by four is equal to six hundred, x is equal to इसको उधर लेके जाएंगे तो क्या आएगा six hundred multiply four, six four जा ट्वेंटी फोर, तो क्या आ जाएगी एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फोर हंड्रेड। तो उसके पास शुरुआत में कितने रुपए थे, चौबीस सौ रुपये थे, जबकि उसने उसमें से अठारह सौ रुपये खर्च कर दिए, तभी भी उसके पास कितने रुपए बचे, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ उसके पास बाकी थे। Hence the money in the beginning was twenty four hundred, तो उनके पास स्टार्टिंग में थे। नेक्स्ट है question number six, If 60% people in इस सिटी लाइक क्रिकेट, एक सिटी है जिसके अंदर सिक्सटी फाइव, सिक्सटी परसेंट जो आदमी हैं वो क्रिकेट को लाइक करते हैं, थर्टी परसेंट लाइक फुटबॉल और थर्टी परसेंट फुटबॉल को लाइक करते हैं, and the remaining like other games, और जो बचे हुए हैं वो अदर गेम्स को लाइक करते हैं। Then what percent of the people like other game, तो हमें ये निकालना है कितने परसेंट ऐसे हैं जो अदर गेम को लाइक करते हैं। If the total number of people are 50 lakh, अगर टोटल उनके पास 50 लाख हैं पीपल उस सिटी के अंदर, फाइंड द एग्जैक्ट नंबर, तो हमें एग्जैक्ट नंबर बताना है who like each type of game, जो हर तरह के गेम को लाइक करते हैं। सबसे पहले तो हमें ये बताना है कि जो अदर हैं वो कितने परसेंट हैं। उसके लिए क्या करेंगे, देखो number of people who like cricket, ऐसे जो क्रिकेट को पसंद करते हैं 60%। Number of people who like football, football को लाइक करने वाले हैं 30%। तो टोटल हमारे पास 100% है। तो क्या करेंगे, number of who like other game, जो अदर गेम को करते हैं तो 100% में से माइनस कर देंगे 30 और 60% को माइनस कर दिया, 60% प्लस 30%, 60 प्लस 30 90, 100 में से 90 को माइनस करेंगे क्या आएगा 10%। तो टोटल 10% हमारे पास ऐसे हैं जो अदर गेम्स को लाइक करते हैं। अब हमें सभी का अलग अलग एग्जैक्ट नंबर बताना है कि exact number who like each type of game. तो फर्स्ट हमने क्या निकाला, number of people who like cricket, वो आ-, वो नंबर ऑफ पीपल बताना है जो क्रिकेट को पसंद करते हैं। तो टोटल कितने हैं, 50 लाख, 50 लाख का 60% है, 60% ऑफ 50 लाख, 60 मल्टीप्लाई 50 लाख बाई 100, 2 0 से 2 0 कैंसिल, 6 5 जा 30, तो कितना आ जाएगा 30 लाख। तो 30 लाख हमारे पास ऐसे हैं जो क्रिकेट को लाइक करते हैं। सेकंड है हमारे पास number of people who like football, जो फुटबॉल को लाइक करते हैं। फुटबॉल को लाइक करने वाले कितने हैं, फुटबॉल को लाइक करते हैं 30% ऑफ 50 लाख, 50 लाख का 30%, तो 30% को कन्वर्ट करेंगे बाई 100, मल्टीप्लाई 50 लाख, 2 0 से 2 0 कैंसिल, 5 3 जा 15, तो ये क्या आएगा हमारे पास 15 लाख। 15 लाख ऐसे हैं जो फुटबॉल को लाइक करते हैं। Number of people who like other game, other game को लाइक करने वाले कितने थे, 10% ऑफ 50 लाख, 10 मल्टीप्लाई 50 लाख बाई 100, 2 0 से 2 0 कैंसिल, 10 और फिफ्टी, फिफ्टी, फिफ्टी हंड्रेड की मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा 5 लाख। तो ये हमारे पास कितने आए, 5 लाख आए। अब हमारे पास हमें यही बताना था कि फुट क्रिकेट को पसंद करने वाले 30 लाख हैं, फुटबॉल को करने वाले 15 लाख हैं और अदर गेम को 5 लाख हैं। तो number of people who like other game are 5 lakh. ये थी हमारी exercise 8.1। Okay, thank you.